शहर से करीब 20 किलोमीटर दूर कनान परिसर में कीटनाशक मिला पानी पीने से बाघ की मौत हो गई है। मृत बाघ की उम्र करीब साढ़े तीन साल की है। पंद्रह अक्टूबर की दोपहर को कनान के पटगोवारी ग्राउंड बीट से सटे प्रकाश आंबेडकर के खेत के पास एक नर बाघ मृत अवस्था में मिला।
जिसके बाद वनाधिकारी सहित ट्रांसिट ट्रीटमेंट सेंटर की टीम भी घटनास्थल पर पहुंच गई। पिछले कुछ दिनों से संबंधित इलाके में बाघ के घूमने की जानकारी स्थानीय लोगों ने वन विभाग को दी थी। इस बाघ ने दो मवेशियों को भी मारा था। इसके चलते प्रादेशिक वन विभाग की टीम ने इस इलाके में कैमरा ट्रैप लगाए थे। इसके साथ ही सेमिनरी हिल्स के ट्रांजिट ट्रीटमेंट सेंटर और वन विभाग की काउंटी की टीम भी परिसर में गश्त लगा रही थी। जिस खेत की सीमा पर बाघ का शव मिला, वह एक तरफ पराठी और दूसरी ओर धान रखा था। इसके पास से ही पानी बह रहा था। इसके चलते खेत की फसल पर किए छिड़काव की दवा पानी में जाने की संभावना व्यक्त की जा रही है। यह कीटनाशक दवा मिश्रित पानी पीने से बाघ की मृत्यु होने की आशंका जताई जा रही है। ये खबर मिलते ही घटनास्थल पर एसीएफ रविंद्र घाड़गे, अनिल भगत, ऋषिकेश पाटिल, राज्य वन्य जीवन मंडल के पूर्व सदस्य कुंदन हाथे व टीम पहुंची। एनटीसीए की गाइडलाइन के अनुसार घटनास्थल पर पंचनामा करने के बाद बाघ का शव सेमिनरी हिल्स के ट्रांजिट ट्रीटमेंट सेंटर लाया गया। पोस्टमार्टम करने के बाद ही अंतिम संस्कार किया जाएगा। वनाधिकारियों का कहना है कि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के बाद ही बाघ की मौत का असल कारण पता चल सकेगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।